नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा जो अभी अभी संपन्न हुई है उसमें हिंदी विषय से मैं जुड़ा हुआ हूँ। हिंदी विषय का हम अध्ययन अध्यापन करते रहते हैं और बहुत से विद्यार्थियों से बातचीत भी होती रहती है। एक सवाल का सामना मैं कई दिनों से कर रहा हूँ। असल में दो तीन सवाल हैं, लेकिन एक सवाल बहुत बड़ा है कि आप मेरिट के बारे में बताएं। तो बहुत सारे विद्यार्थी संपर्क में है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सही सही आंकड़े बताते हैं। इतना बड़ा राजस्थान है, कैलकुलेशन में इतना मैं कोई होशियार आदमी नहीं हूँ, तो मेरिट के बारे में मैं बात नहीं करूंगा। लेकिन इस वीडियो में कम से कम दो तीन ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जो परीक्षा से बाद में और इंटरव्यू के बारे में या इंटरव्यू की प्रक्रिया के बारे में या मेरिट के बारे में भी बात तो उसके बारे में भी करेंगे, लेकिन मैं यूँ कहूँ कि मेरिट इतनी रहेगी इसका मुझे आइडिया नहीं। और अभी विद्यार्थी फाइनल की मेरिट पूछते हैं, जबकि rpsc की न कोई आंसर की है, न राजस्थान में कोई विशेष आंकड़ा है। हालांकि बहुत जो होनहार विद्यार्थी होते हैं वो ग्रुप बना लेते हैं, पूरे राजस्थान की सूची बना लेते हैं। ऐसे मैं किसी ग्रुप में भी नहीं हूँ और ऐसी किसी सूची में मेरा कोई योगदान नहीं है, तो मुझे लगता है, और मेरे पास बहुत सारे विद्यार्थी नहीं हैं ऐसे। मैं ये नहीं कहूँगा कि हज़ारों विद्यार्थी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सैकड़ों विद्यार्थी मेरे से बात करते हैं, कोई करते होंगे पंद्रह बीस तीस विद्यार्थियों का फ़ोन आया मेरे पास, और उनके भी मैं अधिकतर के नंबर नहीं पूछता, किसी के पूछ लेता हूँ मुझे याद नहीं रहता किसके कितने नंबर हैं। हम एक मोटा मोटा आइडिया पेपर के आधार पर लगा सकते हैं। कुछ प्रश्न जिनको मैं लेकर बातचीत करूंगा। पहला प्रश्न जैसे कौन है वो इंटरव्यू कॉल हो सकता है। दूसरा प्रश्न इस पे भी बातचीत करेंगे कि फाइनल मेरिट क्या रहने वाली है। तीसरा आगे क्या करें, है ना, अब क्या करें हम, क्योंकि आगे दो चीजें हैं, एक तो इंटरव्यू कॉल होना है और एक संस्कृत डिपार्टमेंट की वैकेंसी है। चौथा इंटरव्यू की teyari kaise karen. एक प्रश्न और भी है, उच्चारण में जो दिक्कतें आती है विद्यार्थियों को, उसको लेकर भी हम बातचीत कर सकते हैं। हालांकि मेरा खुद का उच्चारण इतना साफ नहीं है, लेकिन पहले मेरा इससे भी खराब था, ठीक है, तो मैं इस पर भी बात कर सकता हूं क्योंकि मैंने मेरे साथ जो प्रयोग किया उस पर बातचीत हो सकती है। सबसे पहला प्रश्न लें, कौन लोग हैं जो इंटरव्यू कॉल हो सकते हैं। तो अगर मान लीजिए हम दोनों पेपर देखें, जैसे फर्स्ट पेपर है तो फर्स्ट पेपर पिछले प्रश्न पत्र के हिसाब से देखें तो वो थोड़ा सा हमें लगता है कि आसान ही है, इतना मतलब टफ नहीं है। रचनाओं के प्रश्न उसमें बहुत सीधे साधे थे। हालांकि पाश्चात्य काव्य शास्त्र जिसका कमजोर था उसके लिए तो ये पेपर बहुत भारी पड़ा। पाश्चात्य काव्य शास्त्र या जो एनालिसिस को पकड़ने में जिसकी थोड़ी सी दिक्कतें आती है, ऐसे विद्यार्थियों के लिए फर्स्ट पेपर भी आसान नहीं था। लेकिन पिछले पेपर की तुलना की जाए 2020 के पेपर से, तो थोड़ा सा मैं ये कहूंगा कि पेपर का स्तर है वो थोड़ा सा आसान था। ऐसा बहुत आसान नहीं कहा जा सकता, लेकिन थोड़ा सा आसान था। बात रहती है हिंदी साहित्य के इतिहास की। hindi sahitya ka itihas का जो पेपर है वो मुझे पिछले पेपर से भी ज्यादा थोड़ा सा उसका स्तर थोड़ा उससे ऊपर ही लगता है, कम नहीं।
बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन उससे तो मुश्किल है, ठीक है। यूं कोई पैमाना भी नहीं है कि जो मीटर चढ़ा दे और सुई चढ़ा के दिखा दे मीटर में कि देखो साहब ये इतना मुश्किल था, ये इतना मुश्किल है, ऐसा कोई पैमाना नहीं है। लेकिन हिंदी साहित्य के इतिहास का जो पेपर है उसमें वास्तव में ऐसे प्रश्न हैं जो कई, एक तो आंशिक असत्य के जो प्रश्न है वो वास्तव में विद्यार्थियों के लिए दिक्कत खड़ी करते हैं। पांच सात ऐसे कथन आते हैं जो हमेशा छोड़ने के लिए आते हैं। भाई आप मान के चलिए इस पेपर में भी पांच सात ऐसे प्रश्न जो विद्यार्थियों को छोड़ने थे। राहुल सांकृत्यायन के कथन आपने नहीं पढ़े, हिंदी काव्यधारा आपने नहीं पढ़ी, तो मत अनुमान लगाइए वहां पे, है ना। तो ऐसे पांच सात कथन होते हैं। aadhunik kal में कभी न कभी नंद दुलारे वाजपेयी, शांति प्रिय द्विवेदी या मतलब इनके नामवर सिंह के और रामविलास शर्मा के, इनके आधुनिक आलोचना के जो कथन आते हैं उनमें बहुत सारे विद्यार्थियों के वो कथन सही नहीं होते, तो ऐसे प्रश्न छोड़ देने चाहिए। लेकिन सेकंड पेपर ऐसा है जो मुश्किल तो है ही, लेकिन साथ में वह लालायित भी करता है कि आओ मुझे अटेम्प्ट करो। तो वहां विद्यार्थी 140 से कम कोई रहा नहीं, और मुझे लगता है कि जिसके 110 प्रश्न बच गए हैं काट पीट के, वो तो राजा है, बढ़िया है, है ना। 115 बच्चे वो बहुत ही अच्छी बात है। ऐसा पेपर था। मतलब मैंने जो पाठ्य सामग्री देखी या मैंने जो तैयार की उसमें से लगभग 107-8 प्रश्न है वो बहुत सीधे पूछे गए। तो मुझे लग रहा है कि भाई 150 में से अगर हम कोई वाइड नोट्स बनाते हैं या कोई पाठ्य सामग्री तैयार करते हैं उसमें भी अगर 105, 6, 7 इतने प्रश्न आते हैं तो इसका मतलब पेपर 20-25 प्रश्न या 10 प्रश्न तो हमेशा किसी न किसी पाठ्य सामग्री से बाहर पूछे जाते हैं। लेकिन इसमें ऐसे काफी प्रश्न हैं जो एनालिसिस के आधार पर पूछे गए, और मुझे लगता है कि मूल पुस्तकों का अध्ययन अगर कोई नहीं करता है तो उस विद्यार्थी के लिए पेपर मुश्किल है। तो दोनों पेपर की तुलना करें तो एक पेपर थोड़ा आसान लगता है, एक पेपर थोड़ा मुश्किल लगता है। ऐसे में सीटों की संख्या काफी ज्यादा है। दूसरी बात, विद्यार्थी की उपस्थिति की बात करते हैं, उपस्थिति इतनी रही इतनी नहीं, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता। जिनकी तैयारी थी उनकी उपस्थिति रही। हालांकि दुर्भाग्यवश ऐसे कई विद्यार्थियों के साथ हुआ और ये बहुत बड़ा हादसा है कि उन्हें सेकंड पेपर में किसी कारणवश या टाइम की बाउंडेशन के हिसाब से उनको बैठने नहीं दिया गया। मुझे लगता है कि ये एक त्रासदी थी ऐसे विद्यार्थियों के लिए जो दो ढाई साल से, तीन साल से या पिछली भर्ती से भी जो दौड़ में थे, तैयारी में थे, तो वास्तव में ये अपने आप को संभालना बहुत मुश्किल काम होता है। लेकिन हम यूं नहीं कहेंगे कि वो बाहर हो गए इससे मेरिट कम हो जाएगी, ये खुशी मनाने की बात नहीं है, ये तो किसी के साथ भी हो सकता है। तो पिछली मेरिट के हिसाब से, पिछली मेरिट में जैसे 125 के आसपास इंटरव्यू कॉल हुए थे जनरल के लोग, हम सामान्य की बात करेंगे, बाकी तो कैटेगरी वाइज अपनी अपनी बात कर सकते हैं, अपना अपना अंदाजा खुद लगा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इस बार एक पिछली बार अगर 125 में इंटरव्यू कॉल हो गए तो, तो इस बार 120 से प्लस में जो है वो इंटरव्यू कॉल होने की पूरी पूरी संभावना है। तो ऐसे विद्यार्थी तैयारी कर सकते हैं जो इंटरव्यू कॉल जो 120 के प्लस आज अपने आप का मान रहे हैं। कभी मैंने जब उत्तर बताए मान लीजिए तो दो प्रश्न मैंने अलग बताए, दो प्रश्नों के उत्तर दूसरे गुरुजी ने अलग बताए, तीसरे गुरुजी ने अलग बताए, तो विद्यार्थी क्या करता है कि अपने अनुकूल उसकी जांच करता है। मुझे लगता है ऐसे प्रश्न जो कंफ्यूजन में है उनको हमें नेगेटिव मान लेना चाहिए।
तभी आपका सही मूल्यांकन हो पाता है। हमारे यहाँ बागड़ी में कहावत है कि हाथ हाथ बढ़े कोई, है ना, अपना हाथ अपने हाथ को काट नहीं सकता दूसरे हाथ को, तो अपने नंबर खुद से कटते नहीं, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है। तो ऐसे विद्यार्थी जो मुगालते में रहते हैं, वहम में रहते हैं, फिर बाद में उनका वहम तो दूर होता ही। और दूसरा, बताने की कोई जरूरत नहीं है भाई, आप किसी को क्यों बताओगे, आप किसी को पूछोगे क्यों, आप लगातार ये स्कीम बनाते रहते हैं, ये इस प्रकार की चीजें मुझे नहीं लगता, मुझे तो इसलिए मुझे मेरिट बताना भी व्यर्थ ही लगता है। अगर आपके 120-25 नंबर हैं तो आप इंटरव्यू कॉल होंगे, अगर आपको इंटरव्यू देने जाना ही है तो बेहतर तैयारी करके जाइए, तैयारी करनी है। अगर आपको लगता है कि नहीं अगली बार देंगे इंटरव्यू, इस बार नहीं देंगे, तो छोड़ो, फिर क्या मेरिट का पूछना। दूसरा सवाल विद्यार्थी करता है कि सेफ कौन है, कौन है जो सुरक्षित है। तो सुरक्षित तो वही है जिसको मतलब आज 150, 52, 53, 54 इतने नंबर बन रहे हैं, वो सुरक्षित है। क्योंकि अगर मान लीजिए 155 मेरिट भी रहती है फाइनल, है ना, 155 के आसपास तो रहेगी, संभावना ऐसी लग रही है, ये संभावित है। और मेरिट बताने का मुझे बिल्कुल भी शौक नहीं है, ने मैं इसमें सक्षम हूँ ये कहूंगा, शौक की बात मैं क्यों करूं, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि 155 से प्लस ही रहेगी, है ना, मतलब 50 तो क्या रहेगी। तो अगर कोई विद्यार्थी एक सौ उनचास में है तो वो फाइनल में चूक सकता है, और किसी विद्यार्थी के 135 है तो उसका सिलेक्शन हो सकता है। जनरल की बात कर रहा हूं, है ना, सामान्य कैटेगरी में। तो इतना बड़ा हेर फेर इंटरव्यू में इसमें होता है, क्योंकि वहां चौबीस नंबर का इंटरव्यू है, जिसको पांच मिलेंगे तो हो सकता है वो एक सौ उनचास हो तो भी इसका नहीं हो, और जिसको बीस मिल जाए तो उसका पैंतीस वाले का भी एक सौ पचपन पहुंच जाएगा। तो अभी ये तय नहीं है कि सेफ कौन है, अनसेफ कौन है। हालांकि ठीक है, जिसके एक सौ बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन भी मुझे किसी के फोन आएंगे, किसी के छप्पन भी बन रहे हैं, तो उनका तो होगा सौ परसेंट, ठीक है। लेकिन सेफ कितने लोग हैं? अच्छा, क्या सेफ है उनको इंटरव्यू की तैयारी नहीं करनी चाहिए? उनको भी करनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि जो भी लोग 120 या 125 से ऊपर है उन सभी को इंटरव्यू की तैयारी करनी चाहिए। सामान्य में ओबीसी में थोड़े से और नीचे कर सकते हैं, एसटी एससी में थोड़े और नीचे कर सकते हैं, और भी बहुत सारी कैटेगरी वहां अपना अपना अनुमान सब लगा सकते हैं। आगे जिन विद्यार्थियों को यूं लगता है, एक सवाल विद्यार्थी बार बार पूछते हैं, जो विद्यार्थी 135, 40, 42, 45, 30 यहाँ पे है, उनके मन में एक सवाल आता है कि क्या मैं इंटरव्यू की तैयारी करूं या संस्कृत डिपार्टमेंट की भर्ती की तैयारी करूं। तो मुझे लगता है उनको दोनों काम साथ साथ करने चाहिए। दोनों काम, एक इसकी मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि भाई आप संस्कृत डिपार्टमेंट की और इंटरव्यू की तैयारी दोनों साथ साथ कैसे करें, उसकी मैं अलग से क्लास में बात कर लूंगा। तो मुझे लगता है कि जो विद्यार्थी जो स्कूल लेक्चरर है या एक मतलब कई प्रिंसिपल भी हैं, बहुत अच्छे पदों पर है, तो उनको लगता है कि भी मुझे संस्कृत डिपार्टमेंट में नहीं जाना, क्योंकि विभाग की भी अपनी अपनी चॉइस होती है। तो ऐसे विद्यार्थियों को छोड़ के बाकी सभी को तैयारी करनी चाहिए। आजकल इंटरव्यू का पैटर्न एक ये भी है कि इंटरव्यू में आपको अपना जो पाठ्यक्रम है वो भी तैयार करना ही पड़ता है। पिछली बार काफ़ी मतलब किसी ने मुझे बताया कि जब मैं इंटरव्यू देने गया तो उनके हाथ में सिलेबस था, हो सकता है कुछ और हो, लेकिन उन्होंने बताया कि उनके हाथ में पाठ्यक्रम था। तो मुझे लगता है कि कॉलेज लेक्चरर का जो पाठ्यक्रम है वो आपको तैयार करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आपको दोनों प्रकार की तैयारी एक साथ करनी चाहिए और दोनों तैयारी एक साथ हो सकती है, कैसे होगी वो अपनी अलग बात करेंगे। अब बात यह है कि अगला प्रश्न आता है कि इंटरव्यू की teyari kaise karen, साक्षात्कार की teyari kaise karen. मैंने इस पर एक वीडियो बनाया है पहले भी, है ना, और आप चाहें उसको देखें चाहें इसको देखें। और अगर विस्तार से आप देखना चाहें तो हमने दीपक जी के साथ मिलकर एक बात की थी, दीपक चंदवानी सर की क्लास, शायद कुछ ऐसा, या चंदवानी सर की क्लास, ऐसा उनका youtube channel है। तो वहाँ आप, मुझे लगता है मेरा नाम लिख के और साथ में दीपक जी का नाम लिख के आप सर्च करोगे, मेरा नाम baldev maharshi है, किसी को मालूम नहीं हो तो, तो आ, मतलब वहाँ आप सर्च करोगे दीपक जी का मेरा नाम लिखकर तो एक वीडियो आता है। लगभग एक घंटे हमने बातचीत की थी इंटरव्यू को लेकर, और मुझे लगता है वो बात बड़ी प्रासंगिक थी और हमेशा वो प्रासंगिक रहेगी। यहाँ मैं मतलब मोटा मोटा एक आइडिया बता देता हूँ, दो तीन चीज़ों को हम बांट, दो चीज़ों में लगभग बांट सकते हैं। एक तो हमें पाठ्यक्रम पर फोकस करना चाहिए, पाठ्यक्रम हमें पूरा करना चाहिए, कम से कम hindi sahitya ka itihas, और hindi sahitya ka itihas पूरा नहीं कर पाए तो छायावाद तक ये हमें पूरा करना चाहिए, ठीक है। hindi sahitya ka itihas छायावाद तक, भारतीय काव्य शास्त्र और पाश्चात्य काव्य शास्त्र आप तैयार नहीं कर पाते हैं तो कम से कम स्नातक स्तर का जो काव्य शास्त्र है जिसमें रस निष्पत्ति है या रस है, उसके अवयव है, अलंकारों का सामान्य परिचय है, या जैसे shabd shakti का सामान्य परिचय है, ठीक है। पाश्चात्य काव्य शास्त्र में बहुत लोग जाते नहीं है, एक्सपर्ट भी नहीं जाते हैं, विद्यार्थी भी कह सकते हैं कि साहब काफी पहले पढ़ा था, लेकिन hindi sahitya ka itihas छायावाद तक जानना बेहद जरूरी है। aadhunik kal में और या मतलब बहुत सारी रचनाओं के नाम आपको जब याद करने की जरूरत नहीं है, कम से कम hindi sahitya ka itihas आप और ये पाठ्यक्रम है वो तो फिर से तैयार करें। भाषा लिपि आदि छोड़ सकते हैं। अब बात आती है रचनाओं की, जो रचनाएं हैं, गद्य पद्य रचनाएं हैं, उनको आप एक बार फिर से पढ़ सकते हैं क्योंकि वो आपके पाठ्यक्रम में है तो वहां से बात हो सकती है और उनको पढ़ने में आनंद ही आएगा, कोई बहुत मुश्किल चीज वहां पे है नहीं। पाठ्यक्रम को पूरा करने का अब किसी नोट्स आदि से न करके नंबर एक बात है कि मूल पुस्तकों से उनको पढ़े। जब आपने पहले पेपर दिया था तब आपने जब पाठ्यक्रम पूरा किया था तो उसमें आपने डेटा को याद किया था। अब इसका सीधा सीधा तरीका मैं आपको बता देता हूं जो मेरा अनुभव है। मान लीजिए आपने मूल पुस्तकें तीन ले ली, हजारी प्रसाद हिंदी हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल का ले लिया आपने, फिर हिंदी साहित्य उद्भव विकास आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का ले लिया। उसके बाद में आप चाहें तो रामकुमार वर्मा को लें, और रामकुमार वर्मा को नहीं ले तो इंटरव्यू के लिहाज से डॉक्टर बच्चन सिंह का हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास बहुत अच्छा है। मान लीजिए आपने ये तीन रचनाएं ले ली। तीन लेना इसलिए जरूरी है कि कंपेरेटिव स्टडी करेंगे आप, तुलनात्मक अध्ययन करेंगे, तभी आप इंटरव्यू के बारे में अच्छी से तैयारी कर पाएंगे। क्योंकि इंटरव्यू की तैयारी का मतलब है कि हम मानसिक रूप से सोचने, समझने और चिंतन करने में सक्षम हो रहे हैं। इंटरव्यू की कोई तैयारी नहीं होती। मैं जो ये बातें बता रहा हूं ये इसलिए बता रहा हूं कि कुछ ना कुछ तो करेंगे, तो क्या करेंगे वो बात हम कर रहे हैं। कोई विशेष तैयारी इंटरव्यू की होती नहीं है, इसलिए इंटरव्यू में याद करने वाली कोई बात, हम सोचना सीखें, चिंतन करना सीखें, और वो तब आएगा जब हम तुलनात्मक चीजें पढ़ेंगे, तब हमारा दिमाग चलेगा, अच्छा भाई शुक्ल जी ये कह रहे हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी ये कह रहे हैं, बच्चन सिंह इसी बात को लेकर ये कह रहे हैं। तो मान लीजिए आपने तीन पुस्तकें ले ली, मूल पुस्तकें, और इन तीन मूल पुस्तकों से आपने एक पोर्शन पढ़ा और उसका नाम है आदिकाल। मैं ये कह रहा हूं कि आदिकाल को बांचिए और समझिए। कैसे समझेंगे? समझने के लिए दो तीन चीजें जरूरी होती है। एक सबसे पहली बात कि कोई भी जो साहित्य धारा है उसका अतीत क्या है, बैकग्राउंड क्या है, सिद्ध है तो उसका बैकग्राउंड क्या है। वो वज्रयानी बौद्ध है, वो महायानी है, है ना, उसमें किस किस प्रकार से उनकी यात्रा कैसे है यहां तक पहुंचने की। एक पहली तो उस श्रृंखला को समझे, चाहे किसी को भी पढ़े आप, चाहे सूफियों को पढ़े, चाहे प्रेमाख्यानों को पढ़े, संतों को पढ़े, किसी को भी पढ़े, उसकी श्रृंखला क्या है, छायावाद आया तो उसकी श्रृंखला क्या है, ये जो एक सीरीज है उसको समझना सबसे पहला जरूरी है। दूसरा काम, उसके संबंधित शब्दावली, उसका मतलब क्या है, चाहे वो पंचमकार हो, चाहे वो शून्यवाद हो, चाहे वो उलटबासी हो, चाहे वो प्रतीक हो, उससे जुड़ी जो वोकैबुलरी है, शब्दावली है, उसका मतलब क्या है। तीसरा, उसका अपने समय में अपनी समकालीन स्थितियों से उसका इंटरेक्शन कैसा है। जब सिद्ध थे उस समय का समाज कैसा था, उस समय का अन्य साहित्यिक धाराएं कैसी थी, उस समय का धर्म कैसा था, उस समय की संस्कृति कैसी थी, और उनका उन सभी से आपस में संबंध कैसा था। सिद्धों का अपने समाज से क्या संबंध था, सिद्धों का नाथों से क्या संबंध था, क्या सिद्धों का जैनों से कोई संबंध था। अच्छा, जरूरी नहीं है कि हर चीजों से उनका संबंध निकल के ही आए, नहीं निकल के आए तो छोड़ दो, लेकिन हमारी खोज के विषय है ये, ये हमारी खोज के विषय। इन सब प्रक्रियाओं में मैं ये कह रहा हूं कि जब आप आदिकाल को पढ़े तो आप इन चीजों पर ध्यान रखें, ये विश्लेषणात्मक है यार, डेटा कुछ नहीं है। अब इसने इन चीजों का ध्यान रखते रखते आपने पूरा आदिकाल बांच लिया, और आदिकाल पढ़ते पढ़ते आप पहले शुक्ल में पढ़िए, फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी में पढ़िए, फिर बच्चन सिंह में पढ़िए, उसी क्रम से पढ़िए जिस क्रम से वो प्रकाशित हुए।
अब ये पढ़ते पढ़ते जब आप याद नहीं कर रहे हैं तो आपके मन में सवाल उठेंगे, जाहिर सी बात है सवाल उठेंगे निश्चित रूप से। नहीं उठे तो फिर से पढ़िए, अगर सवाल उठने लगे तो सवालों को नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, एक रजिस्टर लगाइए और सवाल लिखिए, दो दो लाइन छोड़ के सवाल लिखते रहिए। सवाल लिखने, उत्तर नहीं लिखने, ठीक है। प्रश्न लिखा है ना, सिद्धों, सिद्ध कौन थे, आप यूं लिखो, सीधा सीधा प्रश्न लिखो, सिद्ध कौन थे, ठीक है। सिद्धों की मुख्य प्रवृत्तियां क्या थी, पंचमकार क्या है, सीधे जितने प्रश्न आते हैं उतने दिमाग में लिखते रहिए, सीधे प्रश्न लिखिए, उत्तर मत लिखिए। आप जब आदिकाल पूरा करेंगे तो मान लीजिए आपके पास सौ प्रश्न हो गए, कल्पना करिए कि आपके पास सौ प्रश्न हो गए, क्योंकि आपने हजारी प्रसाद द्विवेदी को पढ़ा तो फिर प्रश्न दिमाग में आए, बच्चन सिंह को पढ़ा तो फिर दिमाग में आए। अब किताबों को साइड में छोड़िए, प्रश्न को सामने रखिए, प्रश्न मन ही मन में सोचिए, सिद्ध कौन थे। ऐसे बोलना नहीं है, मतलब मैं जैसे तैयारी करता था मैं बता रहा हूं आपको। कभी कभी विद्यार्थियों को यूं भी लगता है इतना भोंदू समझते हो क्या आप? मैं आपको भोंदू नहीं समझता, मैं तो यूं मैं प्रोसेस बता रहा हूं, मैं क्योंकि मुझे जब तुम पूछ रहे हो कि हमें तैयारी कैसी करनी चाहिए तब मैं बता रहा हूं। तो प्रश्न आप मन ही मन में बोले, ऐसे मन में दोहराएं, सिद्ध कौन थे, और उत्तर का वाचन करें। उत्तर मन में है आपके, उत्तर आपके दिमाग में जैसा भी है, क्योंकि लगातार तीन किताबें पढ़ने से आदिकाल की पूरी अध्ययन सामग्री आपने और प्रश्न बना बनाने से, सोचने से आपने उसको हृदयंगम किया है। अब आप जो भी उत्तर दिमाग में आता है वो बोलिए। आप चाहे तो शीशे के सामने बैठिए और आप बाकायदा ठहर ठहर के अपनी भाषा पे ध्यान रखते हुए संतुलित में बोलिए। सिद्ध कौन थे, तो इसकी शुरुआत कैसे ही हो सकती है? इसकी शुरुआत ये हो सकती है कि हमारे हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल में जो अनेक प्रकार के काव्य धाराएं हैं उनमें से एक काव्य धारा को सिद्ध भी कहा जाता है। सिद्धों का संबंध है वो बौद्धों से है। बौद्धों की दो शाखाएं हुई थी, हीनयान और महायान। महायान शाखा से वज्रयान शाखा निकली, जिसमें तंत्र मंत्र आदि का समावेश हुआ। सातवीं आठवीं शताब्दी के आसपास ये सभी जो वज्रयानी बौद्ध है वो तंत्र मंत्र की साधना में लिप्त हो गए थे और वामाचार में और इस प्रकार के पंचमकार आदि की साधना में वो लिप्त हो गए थे। ऐसे लोगों ने जो साहित्य लिखा वो हमारे यहाँ हिंदी साहित्य में सिद्ध साहित्य के नाम से जाना जाता है। कोई सोचने समझने की जरूरत नहीं, जो भी उत्तर आया, जो भी उत्तर आया, आपने पहला प्रश्न बोला मनी मन में, फिर उसका उत्तर बोला, आप जो जी में आए वो बोलिए। अब जो आपने बोला है, इंटरव्यू की एक खास बात एक और भी है कि जो भी आप बोलते हो, ठीक है, पहला प्रश्न सिद्ध कौन थे, अभी हमने ये बोला, थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूं, आप इसको डबल स्पीड करके देख सकते हैं। सिद्ध कौन थे, अब ये प्रश्न बोला, इसको हम ये कहेंगे प्रस्थान बिंदु। ये बहुत पुराने शब्द है मेरे ना, मैं हमेशा इसी शब्दों का प्रयोग करता हूं, प्रस्थान बिंदु, यानी यहां से हमने बात को स्टार्ट किया। अब इसका आपने एक उत्तर दिया और उत्तर बिल्कुल एकदम लिबरल होगा, उसकी कोई दिशा नहीं होगी। यह उत्तर सही तो है लेकिन दिशाहीन है। सही इसलिए है क्योंकि आपने सिद्धों के उत्तर में सिद्धों की बात की, नाथों की बात तो नहीं की। गोदान में क्या है, अब यह प्रश्न सौ लोगों से पूछे तो सौ लोग अलग अलग बात बताएंगे, सौ के सौ सही है, सौ में से कोई भी गलत नहीं है, क्योंकि कोई किसी बात को बताएगा, कोई किसी बात को, कोई अलग अलग शब्दावली बताएगा। तो असल में सिद्ध कौन थे, इसका उत्तर, ये जो उत्तर आपने दिया ये सही तो है लेकिन ये उत्तर दिशाहीन है। अब इस उत्तर में से अगला सवाल उठेगा। आपने कहा था कि वो पंचमकार की साधना में लिप्त था, अब अगला प्रश्न आएगा, पंचमकार क्या है। अब यहां एक दिशा मिल गई है कि वो सिद्धों की साधना पद्धति पर बात कर रहे हैं। पहले तो सिद्धों के बारे में आपने कॉमन बात की, अब वो सिद्धों की साधना पद्धति पर बात कर रहे हैं। अब एक दिशा मिली आप, ठीक है। अब आप जो कह रहे हैं, अब इस, अब ये पूरक प्रश्न, इसको मैं कहूंगा पूरक प्रश्न, वो क्या है, प्रस्थान बिंदु, और ये क्या है, पूरक प्रश्न। अब जैसे आपने अगले ने पूछा पंचम का, अब आप पूछेंगे, मन में आपने पूछा सिद्ध कौन थे, फिर आपने उत्तर बोल दिया, फिर आप खुद ही मन में फिर से पूछिए, अच्छा तो फिर महेश जी, आप, आपका नाम जैसे महेश है, तो फिर आप खुद ही मन मन में पूछिए, अच्छा महेश जी ये बताइए ये पंचमकार क्या होता है। फिर आप बोल रहे हैं सर पंचमकार मांस मत्स्य मैथुन मुद्रा आदि जिस इनकी साधना का एक निश्चित अंग हुआ करता था, और ये जो महात्मा बुद्ध जिस प्रकार से समाधि उनका एक मुख्य साधना का अंग था, यहां तक आते आते अनेक इस प्रकार के जो वामाचार के जो साधना उनकी साधना के अंग बन गए थे। ये आपने उत्तर दे दिया। ये उत्तर आपका हो सकता है ठीक है नहीं है, लेकिन पूरक प्रश्न का उत्तर आपने दिया है। अब वो फिर अगला प्रश्न कर सकता है, दूसरा प्रश्न कर, अच्छा इनकी साधना से या पंचमकार से, पंचमकार से सिद्धों की साधना पर क्या प्रभाव पड़ा। अब यह दूसरा पूरक प्रश्न है, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है ये। दूसरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन जितना ज्यादा पूछे जाएंगे बात उतनी ही गहराई तक चलती जाएगी। इंटरव्यू में जितने पूरक प्रश्न अधिक पूछे जाते हैं बात उतनी ही गहराई पूछी जाती है। आप क्या पढ़ के आए हो, आपने उत्तर दिया सिद्ध साहित्य, इसके कोई नंबर नहीं। नंबर तो पता नहीं किस बात के हैं, लेकिन हम इंटरव्यू देंगे उसकी बात मैं कर रहा हूं, उसको बात को आप व्यवहारिक बात को एक बार छोड़ दे साइड में।
जैसे आपने कहा कि मैं सिद्ध साहित्य पढ़ के आया हूं, इससे कोई फर्क पड़ता नहीं पड़ता, क्योंकि इससे कोई नंबर नहीं मिलेंगे। फिर आपने, आपको उन्होंने पूछा सिद्ध साहित्य में क्या है या सिद्ध कौन थे, तब आपने जो उत्तर दिया वहां तक भी आपका मूल्यांकन उन्होंने नहीं किया है। अब आपके उत्तर में से वो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछना शुरू करते हैं। जितने अधिक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछते जाएंगे उतना ही आपका गहरा मूल्यांकन होगा। इसलिए कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि किसी खास बिंदु में ज्यादा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो वहां आप रोक सकते हैं कि साहब इतना गहराई से मैंने इसके बारे में सोचा नहीं है, ताकि दूसरा विषय लिया जा सके। पतली गली में, पतली गली में, बिल्कुल और पतली गली में वो घुसते जाएंगे। आप रोक सकते हैं कि साहब इससे आगे अंधेरा, मुझे आइडिया नहीं है, आप मुझे कहाँ लेके जाते हैं, ऐसा आप कर सकते हो। तो मैं आपको यूं बता रहा था कि आप तीन किताबें लेते हैं, तीन किताबों में आप एक कोई पाठ पढ़ते हैं, उस एक पाठ को पढ़ने के बाद में आप प्रश्न लिख लीजिए और प्रश्न लिख के उत्तर मत लिखिए, उत्तर सिर्फ बोलिए। इससे आप सोचना सीखेंगे, इससे आप बोलना सीखेंगे, इससे आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन का सामना करना सीखेंगे, इससे आप मुद्दे की गहराई में जाएंगे और आपकी चिंतन क्षमता बढ़ेगी। ठीक है, यहां एक खास बात यह है कि जो मैंने बताया कि पाठ्यक्रम पूरा करना है, मूल पुस्तकों से प्रश्न लिखना है, उत्तर लिखना है, पूरा का पूरा जो बल है वो समझने पर देना है, याद करने पर नहीं। अपनी समझ, अपनी चिंतन क्षमता और अपनी बात कहने की जो शैली है उस पर फोकस करना है। ठीक से बात करिए, जल्दबाजी मत करिए, कोशिश करिए कि बहुत आराम से, बहुत प्रेम से आप बात कह सकें। बहुत आराम से और बहुत प्रेम से मैं भी नहीं कहता, लेकिन कोशिश करनी है। कभी कभी एक विद्यार्थी एक बात कहते हैं, मैं बार बार कहता हूं कि लोकल लैंग्वेज का टच कभी छूटता ही नहीं। मेरी फ़ोन पर कई बार विद्यार्थियों से बात होती तो फ़ोन पर तो मैं किसी विद्यार्थी को जवाब देता नहीं, क्योंकि वहाँ मैं अगर किसी को जवाब दूं तो फिर मुझे और बात करनी पड़ती। तो फ़ोन अपने आप में एक परेशानी करने वाली चीज़ हो गई है बिल्कुल अब, है ना। ज़रूरी ज़रूरी फ़ोन इतना परेशान कर देते हैं। पिछले कुछ समय तो कान में तकलीफ भी रही, तो बहुत समस्या रहती है फ़ोन में, तो वहाँ बातचीत नहीं हो पाती। विद्यार्थी से बहस कौन करे। लेकिन विद्यार्थी बार बार एक बात कहते हैं, साहब लोकल लैंग्वेज का टच तो छूटेगा नहीं, आप कितनी कोशिश कर लो, मुझे कह देते हैं वो, मुझे कह देते हैं, है ना। मुझे फोन करेंगे और मतलब कहेंगे अरे साहब कितनी कोशिश कर लो भले आप, ये छूटेगा थोड़ी। तो भाई तुम्हें सब मालूम है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि कोशिश तो करनी चाहिए। मैं खुद इसका उदाहरण हूं और वास्तव में हमारे यहाँ, जैसे मैं हनुमानगढ़ से हूं, तो यहाँ हमारे सिरसा का और हरियाणवी बोली का टच इतना अधिक था कि मुझे बिल्कुल मतलब, और इतनी अपने आप में जब मैंने रिकॉर्डिंग की, मतलब मोबाइल में मैंने बोला और रिकॉर्डिंग की और मैंने सुना, तो मैंने कहा तुम्हारे तो कुछ है ही नहीं।
फिर मैंने उसके लिए प्रयास भी किए, हम बात भी करेंगे उस पर कि उच्चारण को शुद्ध कैसे करें। तो हम जब बोल रहे हैं प्रश्नों के उत्तर आदि को, तो थोड़ा सा ठीक तरीके से बोले। ये एक भाग है इंटरव्यू की तैयारी का। इंटरव्यू की तैयारी का जो दूसरा भाग है उस पर भी बात कर ली जाए। दूसरे भाग में एक किसी विशेष बिंदु या रचनाकार या मान लीजिए कोई विशेष पोर्शन को हमें कोई विशेष पाठ्यक्रम अपना बनाइए खुद का, उसको पढ़िए, वो जरूरी है। जैसे कोई कहे मुझे कथा साहित्य पसंद है तो आप कहानी उपन्यास आदि वो पढ़िए। कोई यूं कहे कि मुझे काव्य रचनाएं पसंद है तो वो पढ़िए। कोई कहे नाटक मुझे पसंद है तो वो पढ़िए। कोई कहे कि मैं एक रचनाकार तैयार कर सकता हूँ, रचनाकार भी तैयार कर सकते हैं, उसकी पांच सात रचनाएं पढ़ सकते हैं। एक विशेष पोर्शन आपको होना चाहिए। hindi sahitya ka itihas तो जनरल चीज, वो जब पूछे क्या पढ़ के आए तो आप ये नहीं कह सकते hindi sahitya ka itihas पढ़ के आए, क्योंकि hindi sahitya ka itihas इतना व्यापक है, ये कहना भी नहीं चाहिए। hindi sahitya ka itihas पढ़ के आया हूं, hindi sahitya ka itihas तो जनरल प्रश्न पूछने में काम आएगा आपके। आप ये कहते कि मैं साहब भक्तिकाल पढ़ के आया हूं, भक्तिकाल क्या पढ़ के आए? भक्तिकाल में हमने शुक्ल बच्चन सिंह हजारी प्रसाद द्विवेदी पढ़ने से भक्तिकाल नहीं पढ़ा जाता। आप क्या उन आलोचकों को पढ़ते हैं जिन्होंने भक्तिकाल पर श्रेष्ठ रचनाएं की है? कबीर को पढ़ते समय आपने क्या पुरुषोत्तम अग्रवाल को पढ़ा है? क्या मीरा को पढ़ते समय आपने माधव हाड़ा को पढ़ा? परशुराम रामस्वरूप चतुर्वेदी को, परशुराम चतुर्वेदी को आपने पढ़ा है? नाथों को आदि को पढ़ते समय पीताम्बर दास बड़थ्वाल को पढ़ा है? नहीं पढ़ा, हमने नहीं पढ़ा। तो हमें इस बात में hindi sahitya ka itihas तो जनरल प्रश्न पूछने में काम आएगा। जब वो कहे कि क्या पढ़ के आए हो, तब आपके सामने ऐसा कुछ होना चाहिए साहब मैं कुछ नाटक पढ़ के आया हूँ, साहब मैंने कुछ दलित आत्मकथाएं पढ़ी, मैंने कुछ महिला आत्मकथाएं पढ़ी, साहब मैं अभी अभी कृष्णा सोबती के कुछ उपन्यास पढ़ रहा हूँ, है ना। एक बात तो ये है कि हमें नेगेटिव जवाब नहीं देना चाहिए, बचना चाहिए। कभी कभी यूं पूछे कि वो आपने चलते, मान लीजिए उसने पूछा आपने गोदान पढ़ा, तो आप कहेंगे गोदान नहीं पढ़ा। अब सामने वाला भी चौक हो जाता है, बिल्कुल ब्लॉक हो जाता है। अब उसकी सामने वाला और परेशान है क्योंकि उसको आपको इंटरव्यू लेना है, सामने जो इंटरव्यू ले रहा है उसकी समस्या बड़ी है, ज्यादा ज्यादा बड़ी है। कई बार विद्यार्थी रोना शुरू कर देता है, वो कहता है यार क्या करें अब, इनका परेशान हो गया है ना, तो उसके लिए ज्यादा मुसीबत है। तो मतलब जैसे उसने कहा कि आपने गोदान पढ़ा है, मतलब ऐसे कह देता विद्यार्थी। अब वो जो इंटरव्यू एक्सपर्ट है वो देखता है यार तो गबन पढ़ा है? नहीं पढ़ा सर, गबन तो नहीं पढ़ा। तो हमें ये नहीं कहना चाहिए नहीं पढ़ा, सीधा उत्तर ये, जैसे आप मान के चलिए कि आप नाटक पढ़ के गए, तो सामने वाले प्रश्न पूछा आपने गोदान पढ़ा है? कैसा आप गोदान तो नहीं पढ़ा लेकिन मैंने कुछ नाटक पढ़े। क्या आपकी कविताओं में रुचि है? कि कविताओं में रुचि तो नहीं है सर, लेकिन मैंने कुछ नाटक पढ़े।
क्या आप जानते हैं इस बनास जन और ये नया ज्ञानोदय की जो पत्रिका है इनके बारे में जानते हैं कि इनके, ये तो मैं नहीं पढ़ पाता, लेकिन इन दिनों मैं कुछ नाटक पढ़ रहा हूँ। कोई भी बात अगला पूछे तो आप कहें साहब इन दिनों मैं नाटक पढ़ रहा हूँ। अगर यूं कह दे कि नाटक को छोड़ो तो दुविधा की बात है। जैसे मैंने धूमिल पढ़ा, धूमिल के तीनों काव्य संग्रह पढ़े, पांच छह उनके ऊपर आलोचनात्मक ग्रंथ भी पढ़े, तो धूमिल को मैंने पूरा पढ़ा और धूमिल मुझे पसंद भी है। इसके अलावा मैंने लगभग दस या पंद्रह नाटक पढ़े। नाटक पढ़ना सबसे आसान लगता है मुझे, क्योंकि दो तीन घंटे में एक नाटक पढ़ा जा सकता है और नाटक पर बात करने के लिए बहुत कुछ होता है। नाटक अपने आप अपने अंदर अनकहा बहुत अधिक रखता है, इसलिए नाटक पढ़ना सबसे आसान हो जाता है। तो मैंने उनको कहा कि धूमिल साहब मैंने धूमिल पढ़ा है, क्या धूमिल को छोड़ो। दो बार मैंने ये बात लाने की कोशिश की, लेकिन दोनों बार उन्होंने कहा नहीं नहीं धूमिल को छोड़ो। <laughs> तो छोड़ना पड़ता है वहां पे, यूं नहीं कह सकते अच्छा मैं तो पढ़ के और आप यूं कह रहे हो छोड़ो, छोड़ूंगा नहीं इसको मैं बताऊंगा, तो वहां संभव नहीं है चीज। लेकिन किसी एक विशेष पाठ्यक्रम, विशेष पोर्शन को आप पढ़ने की कोशिश करें। आप किसी से पूछे कि मैं क्या तैयार करूं विशेष में, इसका कोई दूसरा उत्तर नहीं दे सकता, इसका उत्तर आप ही दे सकते हैं। ठीक है, तो एक तो ये हो गया दूसरे भाग में। दूसरा, शिक्षण के लिए कोई आप एक टॉपिक का चुनाव करें। ठीक है, इस पे मैं एक अलग से क्लास बना दूंगा, ये क्लास वैसे ही अट्ठाईस मिनट की हो गई। ठीक है, मतलब शिक्षण अभ्यास टीचिंग के लिए एक अलग से अपने बात कर लेंगे। ठीक है, तो एक ऐसा बिंदु चुने जिसको आप पढ़ा सके। कौन सा बिंदु चुनेंगे, किस प्रकार उसको पढ़ाएंगे, इस पे अपने अलग से बात करेंगे। और अपना जो गृह जिला है, अपने आसपास का परिवेश, गृह जिला नहीं कह रहा मैं यहां, गृह जिला शब्द गलत है, मतलब अपने आसपास का परिवेश। जरूरी नहीं है कि जैसे मेरा गृह जिला हनुमानगढ़ है, लेकिन मैं तो चूरू के निकट पड़ता हूं ज्यादा। हनुमानगढ़ मेरे से मतलब मेरे से बीस किलोमीटर आगे चूरू जिला स्टार्ट हो जाता है। सावा हमारे यहाँ बिल्कुल पास में है, तो सावा के बारे में भी मुझसे पूछ सकते हैं, जो जानते होंगे वो पूछ रहे हैं अच्छा नोहर के पास सावा, तो साहब मैं तो मेरा जिला रट के आया हूँ। ऐसा नहीं, अपने आसपास के परिवेश को ध्यान में रखें। ठीक है, तो इसको भी थोड़ा सा तैयार करें। यहां कुछ डेटा आपके काम आ सकते हैं, यहां आपकी शैली और आपका ज्ञान काम आएगा। ठीक है, यहां आप किसी विशेष मुद्दे पर कितना गहरा सोचते हैं वो आपके काम आएगा। यहां आपका जनरल स्टडी, हिंदी साहित्य के बारे में आप, हिंदी साहित्य की परंपरा के बारे में आप कितना जागरूक हैं, कितना गहरा सोचते हैं, वो आपके काम आएगी। तो ये चार चीजों पर आप बात कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ी सी दो बातें मैं उच्चारण पे करूंगा, फिर उसके बाद में इस क्लास को समाप्त करेंगे। जैसे मैं ये कह रहा हूं कि कुछ विद्यार्थियों के उच्चारण में दो प्रकार की गड़बड़ी हो सकती है। जैसे दोनों प्रकार की गड़बड़ी मेरे भीतर थी, कुछ मात्रा में अभी भी है। एक तो जैसे मैं जल्दी बोलता हूं तो मेरी जीभ भी कभी-कभी सही तरीके से मुड़ने के लिए मना कर देती है। मुझे कई विद्यार्थियों ने यह भी कहा, अभी भी कह देता हूँ कि ये मतलब बलदेव जी जो गुरु जी पढ़ाते हैं तुतलाते हैं, है ना, हमारे इसको कहते हैं तोता बोला है तो, तो एक दो विद्यार्थियों ने कहा ये तुतलाते हैं।
तो कभी कभी लोगों को यह समस्या आती है, तो जीभ है वो समय पे मुड़ती नहीं है, तो ये टेक्निकल प्रॉब्लम है। उच्चारण की अशुद्धता, हम बहुत जल्दी बोलते हैं, इसलिए जो मुख सुख है या प्रयत्न लाघव है, शब्द को वर्ण को पूरा नहीं बोलते, उसमें गड़बड़ी होती। तीसरा, भाषा को लेकर दिक्कत हो सकती है, क्षेत्रीय भाषा का प्रभाव। मैं ये कहूंगा मुझे बुखार हुई है, और यहां से 20 किलोमीटर इधर जाते हैं तो वो कहते हैं बुखार, है ना। मैं कहता हूं बुखार, वो कहते हैं बुखार, ठीक है। मतलब एक ही चीज को बहुत अलग। आप एक मारवाड़ में जाएंगे तो मतलब अलग प्रकार से, और उसमें लहजा बदलता है साथ। अगर हिंदी में कोई यह कहे पूछे यहां कहां वहां, तो हमारे यहां कहते हैं अठे बठे कठे, है ना। और फतेहपुर में आप जाएंगे तो अठिने बठिने कठिने। अच्छा, यहां वहां कहां तो बदला ही, लेकिन साथ में लहजा बदल जाता है, अठिने बठिने कठिने गए, है ना। फिर आप ढूंढाड़ी में जाएंगे अंडे बंडे कंडे, ये मतलब तीन तीन की सीरीज में चलती है चीजें। तो ये जो प्रभाव है लोकल लैंग्वेज का, इसको सुधारने का एक तरीका है कि आप अच्छे लोगों को सुने, नामवर सिंह को सुने। मेरा जैसे खुद का मैं बता रहा हूं कि जैसे मैं दीपक चंदवानी जी से बात करता था तो उनकी हिंदी बहुत साफ, बहुत अच्छा बोलते हैं, अलवर के हैं। असित कुमार मिश्र बलिया के थे, उस, उनसे मैंने कई बार बात की, तो मैंने उनसे दो तीन बार बात की फोन पे, लेकिन उसका मुझे बहुत गहरा प्रभाव आया। और थोड़ा सा हिंदी की किताबें आदि पुस्तकों का वाचन करें तो टिक कर वाचन करें, ठीक है। तो पहली जो टेक्निकल प्रॉब्लम जिसके किसी की है उच्चारण आदि की, तो उसका एक समाधान जो मैंने किया था, हमारे यहाँ एक सुपारी आती है जो पूजा आदि में काम ले ली जाती है, जिसको लकड़ सुपारी बोलते हैं। तो मुझे तो उमाकांत जी गुप्त हैं बीकानेर के प्रोफेसर, उन्होंने बताया था कि आप वो मतलब उसको मुंह में रखो और संस्कृत के श्लोक का उच्चारण करो। संस्कृत के श्लोक का उच्चारण आप सस्वर वाचन करिए उनका, क्योंकि वो आपको सही बोलना ही पड़ता है। संस्कृत के श्लोक को वो आपको ठीक ठीक बोलना ही पड़ता है। जैसे हनुमान चालीसा ही पढ़े आप, संस्कृत को छोड़े तो हनुमान चालीसा को अगर आप सस्वर वाचन करेंगे उसको आप गलत बोल नहीं सकते, वहां मात्रा का बंधन है। अंजनी पुत्र पवन सुतनामा, अंजनी पुत्र तो नी छोटी बोलनी पड़ती है वहां। बहुत सारे, मैं अभी भी उसको हनुमान चालीसा को देखता हूँ, या मतलब ऐसे संस्कृत के श्लोक में बोला करता था सुबह सुबह आधे घंटे पूजा घर में बैठ के, तो मेरी माँ को यूं लगा कि बच्चा सुधर रहा है ना। थोड़ा सा मैं उधर कम जाता हूँ तो उनको लगा कि ठीक है आज के लिए कर रहा है, उनको मालूम नहीं था कि इंटरव्यू की तैयारी कर रहा है। तो लेकिन मुझे लगता है कि आप घंटे आधे घंटे बीस मिनट बैठे, है ना, उस सुपारी को मुंह में, सुपारी के मुंह में रखने का इतना लॉजिक होता है कि लार जो निकलती है वो सोखती रहती है उसको, है ना। लार सोखने की कोई और चीज भी आप मुंह में रख सकते हैं, क्योंकि उससे मतलब जीभ फिसलती नहीं है, ठीक से काम करती है, ऐसा उनका लॉजिक था।
तो मैंने उनकी आज्ञा का पालन किया एकदम जैसा उन्होंने मुझे बताया। अब उसका लाभ मुझे हुआ, उनके बताने का लाभ हुआ, किसी और कारण से लाभ हुआ कि, लेकिन मैंने एफर्ट किए, प्रयास किया और उसके मुझे, उसका मुझे वास्तव में कुछ लाभ मिला। तो उच्चारण संबंधी दिक्कतें हैं वो आप संस्कृत के श्लोक का या हिंदी के बहुत अच्छी जो छंद की रचनाएं हैं उनको आप, जैसे राम की शक्ति पूजा पढ़िए, है ना, उनको पढ़ने से आपको, अभ्यास करने से आपको एक उसका रिजल्ट मिलेगा। दूसरा ये है कि जब आप ये प्रश्नोत्तर की बात हम कर रहे थे, इसको आप जब कंटिन्यू करते हैं तो आप शीशे के सामने बैठिए और अब बहुत मतलब अच्छे तरीके से बात करिए। आप कुछ कलाकारों को देख सकते हैं, पंकज त्रिपाठी को देख सकते हैं, आप मनोज बाजपेयी को देख सकते हैं। थिएटर के लोग अगर आपके आसपास हो, आप किसी अच्छे शहर में रह रहे हो जैसे बीकानेर, जोधपुर, अलवर में, और वहां कोई थिएटर का रंगकर्मी आपको मिल जाए तो पांच सात लोग मिलके वहां उनसे आप ट्रेनिंग ले सकते हैं। रंगकर्मी बहुत शान से बोलता है, थिएटर का जो आर्टिस्ट है वो कम से कम मंच पे होता है तो बहुत प्यारा बोलता है। मेरे ऊपर भी इस चीज का प्रभाव पड़ा क्योंकि मैंने थिएटर में काफी काम किया, काफी लोगों से मुलाकात की और कई लोगों से मैं बहुत अधिक प्रभावित हुआ। बहुत अच्छी फिल्में हैं, उनसे आप बोलने का लहजा अच्छा सीखते हैं। हमारे यहाँ उदयपुर में मोहनलाल सुखाड़िया में डॉक्टर राजकुमार व्यास बड़े आदरणीय हमारे गुरुजी हैं, तो वो जब बोलते हैं तो बहुत अच्छा बोलते हैं। तो उच्चारण में आप कोशिश करते रहे, एनी टाइम किसी से भी बात करें, किसी से भी आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, कुछ भी प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं, आप कहीं भी बात कर रहे हैं, कोशिश करिए हिंदी में बात करें। कोशिश करिए कि आप अपनी बागड़ी जो या जो भी लोकल लैंग्वेज आपकी है उसको एक बार साइड में रखें, या कम से कम आप एक घंटा बोलें, जरूर बोलें, चाहे अकेले बैठ के बोलें, लेकिन बोलें, सस्वर वाचन, सस्वर बात करें हिंदी में और अच्छी हिंदी में बात करने की कोशिश करें। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर मैं अपने घर में बात करूंगा तो मेरा बात करने का तरीका अलग होगा, लेकिन मैं अगर मेरे किसी ऐसे साथी से बात करूंगा जो उत्तर प्रदेश का है या जो दिल्ली में रह रहा है या जो अलवर में रह रहा है, भरतपुर में रह रहा है, उनसे बात करते समय मेरा लहजा बिल्कुल बदल जाता है। मैं एक बार 25 दिन के लिए जयपुर रहा मेरे कुछ साथियों के साथ, उन 25 दिनों में मेरी हिंदी बहुत सुधर गई। तो संगति से भी सुधरती है, ठीक है। तो आप उच्चारण आदि सुधारने के लिए ऐसे कुछ प्रयास कर सकते हैं, प्रयास निश्चित रूप से करने चाहिए। अपने किसी ऐसे अच्छे साथी का सहारा भी ले सकते हैं, उसकी उसकी मदद ले सकते हैं। आप ये मत सोचेंगे ये छूटेगा नहीं, ठीक है। तो ये कुछ प्रश्न थे जिस पे हमें बातचीत करनी थी। एक दो वीडियो इस संबंध में कुछ और भी बनाएंगे और इंटरव्यू की तैयारी को लेकर कुछ और भी हो सका तो मैं बार बार आता रहूँगा और इसकी एक प्लेलिस्ट हम बना देंगे, आप इसको देखते रह सकते हैं कैसे भी। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।